ग्यानवापी मस्जिद प्रकरण की आग शांतवादी हिमाचल में भी पहुच गई देवभूमी हिमाचल के पावता साहिब में एक समुदाय विशेश के वैक्तितो द्वारा सोशल मीडिया पर सिवलिंग को लेकर की गई टिप पड़ी के पार मुस्लिम बहुए लाके माजरा में स्थती तनाव पूर्ण हो गई पावता साहिब के माजरा में देश शाम को एक समुदाय विशेश के लोगों ने पुल स्थाने को घिराफ किया देखते ही देखते माजरा में हिंदू और मुस्लिम समुदाय के लोग एकत्तित होना सुरू हो गए जिसके चलते स्थती तनाफोन हो गई देश शाम को हुवे इस प्रकरण के बाद माजरा को चावनी में तबदील कर दिया गया यूबक ने सिवलिंग को लेकर सोशल मीडिया पर टिप पड़ी की थी जिसके चलते हिंदू संगुटhanों ने पुल स्थाना में मामला दर्च करवाया बताते चलने कि आज दुपहर को मुस्लिम समुदाय के एक यूवक द्वारा सिवलिन को लेकर सोशल मीडिया पर टिप पड़ी की गई थी जिसके चलते हिंदु संगठनों ने पुलस थाना में मामला दर्श करवाया और देश शाम को उक्ति यूवक को गिरफतार कर लिया गया जब देश शाम आरोपे को को पुलस स्टेशन लाया गया तो महौल और अधिक खराब हो गया फलहाल पुलस बल तैनाथ है और हिंदु संगठन और मुस्लिम समाज के लोग आमने सामने हैं महौल बेहत तनावपूर्ण है हाला की नाहान और पाक्ठा से भी पुलस बल को मौके पर तैनाथ किया गया है बताते चले कि यूबवक गिरफतारी के बाद मुस्लिम समुदाय के लोग भड़क गए और उन्होंने माज़रत थाने का गिराफ का सुरूर कर दिया गिरो रिपोर्च आई पिन